हेलो प्रेंड यह हूं मरेंद गोड़ आप देख रहे हमारे यूट्यूब चैनल गुरू मंत्रा एटू जैड दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं रोजगा समाचा सब्ता जो की अगस्त 2018 के फोर्थ वीक का है जिसमें लगए मैं आपको 10 15-20 वेकेंसियों के बारे में सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको वीडियो के नीचे कुछ इस तरह कर रहा होगा उसे प्रेस करना है आज के बाद दोस्तों वो कुछ इस तरह से दिखाई देने लेगा तो आपको यह बेल दिखाई दे रही है दोस्तों उसे जरूर प्रेस करें जिससे कि मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो अप्लोड करूं उसका नोट्पिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो दोस्तों सु आपका टैंत है एंड आई टी आई एंड ग्रेजुएशन इसमें अलगा लगा लगा क्वालिपिकेशन मागा गया है दोस्तों एज लिमिट आपकी सौरी अठारे से चालीस यह रहा तो एटेटिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम में दोस्तों चालीस यह रहा और लाज डेट की बात करें तो आप बारे सितम्बाद 2018 कैसे अपला है कर सकते हैं एक्जानिवेशन पीस की बात करें तो पांसो रुपे और सेलरी आपको बारह 24,400 से 45,400 के बीच में दी जाएगी तो दोस्तों मैं आपको सभी जो भी बेकेंसी हैं उनके बारे में सौर्ड में ही बताऊंगा अगर आप फुल डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपको लिंक मैंने नीचे डिस्क्रेप्शन मत दे रखा है बहां से इन सभी बेकेंसी हों के बारे में फॉल डिटेल से जान सकते हैं और मसे अपलाई भी कर सकते हैं ग्री में अगली खैसी हैं चर्ट matter कर इन आप सब्सक्राइब कर सकते हैं एक जामनेशन पीश की बात करें तो अंडर्ड रुपीज और से चालिस एजार पांसो के बीच में दी जाएगी तो दोस्तो इसका भी लिंग आपको नीचे दिस्क्राब्शन में मिल जाएगा तो मैं बता दूँँ आपको सभी जो बताओं हैं उनके सभी का लिंग आपको नीचे डिस्क्राब्शन में मिल जाएगा दोस्तो अब चलते हैं अगली बेक एक एक एंसी आपकी गजराब जिसमें 226 इस टेनो गराप रहों की पोश्ट नौसों से एक लाग चब्वीस है या 600 रूपे पर मंत आपको इसके बीच में दी जाएगी है अगली बेकेंश है दोस्तों इंडियन नेवी में पाइलेट आपजरवर की बेकेंश है दोस्तों इसमें आपके पास इंजिन डिगरी होनी चाहिए मैक्सिमें वेज लिमिट आपकी थर्टी एटी यह रहे लाज़ डिट की बात कर रहा है तो आप 14 से तब में 2018 तक अपला कर सकते हैं एक्जाम पीस इसमें जिरो रूपीस रखी गई और इसक्राइब आपके पोटी है और लाज़ डिट की बात करें तो आप 12 से तब में 2018 कैसे अपला कर सकते हैं एक्जाम पीस की बात करें तो 220 रूपे और श्यार्टी आपको चोगुन सो से 25 रूपे पर मंत के बीच में आपको दी जाएगी अगली वेकेंश है दोस्तों रायस्तान सबोडि है तो इसमें 15 से तंबर तक आप अपला कर सकते हैं एक्जाम पीस की बात करें चार सो पचास रूपे और आपको इसमें डिस्क्राइब नहीं की गई है बता गया है कि आपको इसमें अच्छी खासी दी जाई हो दोस्तों आप लोगों को एक बता दूए लिमिट क्यों बात इसमें 149 वेकनसी है प्रेंशिपल टीजीटी पीजीटी पीजीटी और लाइबरेडियन के इसमें आपका वेल्थ ग्रेजुएशन पीजी एभम आपका भी एल्ट क्वालिफिकेसर अलग अलग वेकनसी के लिए अलग क्वालिपीकेसर मांगा गया है मैक्सिमम बेज लिमि वेकनसी है उनके लिए 7500 पर रखा गया है सेलरी दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छी है प्रसार वारती में दो लाइबरेडियन इंफर्मेशन अस्टेंड की वेकनसी हैं तो इसमें दो बेकनसी हैं दो बट मैं आपको बता रहा हूं कि हो सकता है अगर आप इसमें करना चा डिप्लोमा होना चाहिए से रिलेटिव लिमेट की बात करें तो 21 से 35 और लाजड़ेट की बात करें तो 31 अगस्तक आप इसे अपला कर सकते हैं अगली वेकनसी है राजा रामन सेंटर फोर एडवांस टेकनोलोजी ये वेकनसी इंद और के अंदर निकली तो इसमें पंद्र अपर डिवीजन क्लर को ड्राइवर की वेकनसी है जिसमें क्वालिफिकेसन अपर 10 और ग्रेजुइशन अलगला क्वालिफिकेसन अलगला को इस्ट के लिए मांग गया है ये लिमेट आपकी अठारे से 27 और लाजड़ेट की बात करने तो आप दिसे 10 सेतंबर तक हैडला कर सकते हैं एक जम्पीस आपकी सुने रुपे रखिए ये अपको अठारे जासे 25 और पांग सो पचास के बीच परमंत आपको दी जाएगी अगली वेकनसी है सवदार जगंज ऑस्पिटल जिसमें 999 नर्स्टिंग ऑपीसर की वेकनसी है दोस्तों जिसमें क्वालिफिकेसन आ है कि आपको बहुत अच्छी खासी सेलरी दी जाएगी अगली वेकनसी है रिजर्व बैंक ऑप इंडिया जिसमें 60 स्पेशलिस्ट ऑपीसर की वेकनसी हैं दोस्तों इसमें क्वालिफिकेसन आपका पीजी एंबिया और सीए मांगा गया है इसमें इसकी बात करें तो इस पर सेलरी आपको इसमें बहुत ही अच्छी है दोस्तों 35,150,62,400 रुपे दोस्तों मैं आपको बता जूँ आज थोड़ी सी टाइप करने के लिए दिया था उसने थोड़ा सा मिस्प्रिंट कर दिया है बट आगे से आपको यह प्रॉब्लम नहीं आएगी अगली वेकनसी है दो आपकी मैक्सिममम 33 एर और आप चार से तमद 2018 रुपे से अपला कर सकते हैं अगली वेकनस है कोचिन से प्याड लुमिट्ट रुपे दी जाएगी तो इसका भी लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रेप्शन मिल जाएगा तो वहाँ से आप यह अपला कर सकते हैं अगली अगली वेकनस है कोचिन से प्याड लुमिट्ट जिसमें दोस्तों मैनेजर एजी एम एवं अधर की वेकनसी हैं दोस्तों की बात करें तो बीटेक डिप्लोमा पीजी एवं ग्रेजुएशन कि अगली वेकनसी की लिए अलगला व्लिब्गेशन मांगा गया तो फिक्ति थरी यह रहे दोस्तों लाइट की बात करा तो 28 जग सब्सक्रेशन दोस्तों डिस्क्रेप्शन दे रखा है वहां से आप इसे अपला कर सकते हैं अगली वेकनसी है दोस्तों सब्सक्राइब करते हैं और अग्जाम पीस के लिए और अग्जाम पीस नहीं रखी गई और अग्जाम पीस नहीं रखी गई और सेलरी दोस्तों बहुत ही अच्छी है सब्सक्राइब कर सकते हैं अगली यह दोस्तों आटी पीसे लिंब मैनिफेक्टरिंग कॉर्परेशन और इंडिया जिसमें 38 असिस्टेंड एवं जूनियर कि लर्क एकाउंटेंड एवं अधर की विकेंशन आपको डिप्लोम आई टीए बीटेक ग्रेजुएशन पीजी एव कर सकते हैं एक्जाम पीस की बात करेंगा 500 रुपय हो दोस्तों सेलरी बहुत ही अच्छी है सत्रेजार आट्सों पीस से लेकर दो लाग साट आजार के बीच आपको परमंति इसमें सेलरी दी जाएगी तो इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में मिल जागा दो कर सकते हैं एक्जाम पीस की बात करें तो पच्छास रुपय रखेंगे यह साट्सों से एक लाग बारह चार सो के बीच परमंत आपको दी जाएगी अगली वेकेंश है दोस्तों नेशनल अग्री करचल कॉर्प्रेटर मार्केटिंग फिडरेशन ओप इंडिया लिमिटेड जिसमें अश्टन बेनेजर की वेकेंश हैं दोस्तों इसमें कॉलिपिकेशन आपको डीटेक्स यह या पीजी होना चाहिए मैक्सिमिट वेजरमेट आपकी 35 यह दोस्तों लाज्ट डेट की बात करते तो 31 सकत 2008 आप इसे अपलाई कर सकते हैं एक जम पीस आपकी 100 रुपीस रखी गई और सेलरी आपकी 47 यह चैसो से एक लाग 15100 रुपे रखी गई है तो इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रेप्शन मिल जाएगा तो वहां से आप इसके बारें फोल डेटेल से जान सकते हैं और इसे अपलाई कर सकते हैं अगली वेकेंश है दोस्तों स्टाप स बात करने तो 17 सितंबा 2018 तक आप इसे अपला कर सकते हैं एक जांप इसके बात करने तो 100 रुपीस रखी गई है यह बोमेंट के लिए कोई भी पीस नहीं है इसका मैंने विडियो बनाया था उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रेप्शन आप प्रोवाइट करा दूंगा जैस कर fluorist में कि आप सब्सक्राइब सकते हैं नोट्रीकेशन के बारे में पूरी डिटेल ओनाय फॉर्म सकते हैं इसके बारे में नीचे डिस्क्रेप्शन आप देर रखाया तो वहां से आप इसके बारे में बेज आगा हमसा कोश्चन कर सकते हूं और कमिंग सुन जोप्स के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों सेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें जतने भी आपके श् जय ही जय भारत